Radhe Radhe Sri Harivansh. आइए लीला में प्रवेश करें। प्रीत बड़ी बेपीर, ये शीर्षक है इस लीला का। कल हमने किया था, अब तो महर्षि की बात का ही आसरा है। यदि इस बीच चंपा को इसके गांव से कोई लिवाने आ गया तो क्या उत्तर देंगे हम? ऐसी अवस्था में कैसे भेजेंगे और ना भेजे तो क्या कहेंगे? हे भगवान, ये क्या हो गया? अब आगे, आहा, ये तो गगन में खड़ा है। तुम तुम उस दिन रूठ गए थे मुझसे, मेरी जीभ सूख गई थी, इससे बोला नहीं गया। आज आज आओ, जो पूछोगे वही कहूँगी। मेरा नाम चंपा है, तुम्हारा क्या नाम है भला? अरे तुम तो कदम के भीतर घुस पड़े, क्यों? मुझसे छिपने के लिए? किंतु मैंने तो तुम्हें देख ही लिया ना। अब निकल भी आओ, आओ हम दोनों मिलकर खेलें। ये क्या, तुम जल में उतर पड़े? अरे तुम जल, थल, गगन, वृक्ष, पशु, पाहन सब में, ये पत्थर पत्थर ना रहे, ये पशु, ये यमुना सब तुम्हारे रूप हो गए। कहाँ गए तुम? देखा, ये है कृष्णमयी स्थिति। जब इस स्थिति पे हम पहुंच जाते हैं ना, जब सब कुछ कृष्णमयी हो जाता है, तो ही ठाकुर जी का साक्षात्कार होता है। ऐसा मैंने संतों के मुखारविंद से सुना है। ये सब क्या मेरा भ्रम था? किससे तुम्हारा ठोर ठिकाना पूछूं? किससे मांगूं तुम्हें? ये ये किसका प्रतिबिंब है? डाल पर बैठकर पांव पानी पर लटकाए हैं। ये वही तो है, वही है मेरे प्राणों की औषध। रे मन, थोड़ा धीरज धर, उन्हें ज्ञात ना हो इस तरह उनके चरणों में जा पड़ूंगी। मुझे कुछ नहीं चाहिए, केवल तुम्हारे दर्शन की भिक्षा चाहिए। कहीं वृक्ष से कूदकर चल दिए तो इससे अच्छा तो ये है कि इन्हें देखते हुए यमुना में समा जाऊं। यमुना महारानी, एक ही विनय है तुमसे, मेरे मृत तन का एक बार अपने लहरों के हाथों से उनके उनके चरणों का स्पर्श करा देना। वह देख लें अपने कमल नेत्रों से एक बार बस। सच ही है, चंपा के पास चंपा के पास श्याम अली भला क्यों आएगा?
विधाता, अगले जन्म में मुझे पाटल अथवा कमल बनाना, जिससे उनके उनका स्पर्श मिले। आह, अब विलंब क्यों? इन लहरों में सारी ज्वाला शांत हो जाएगी। बाबी, अरे ओ बाबी, देख ये कौन है? तेरी बहन तो नहीं? हाँ लाला। कहाँ थी ये? तुम्हारे दादा को तुम्हारे दादा तो ढूंढते ढूंढते थक गए। बाबी, ये तो यमुना में बह रही थी। मैं पाँव लटकाकर कदम पर बैठा था कि ये आ लगी पाँवों के पास। यमुना में उतरकर निकाल लाया हूँ। चंपा को शैया पर सुलाकर श्याम सुंदर बोले, इसे घर भेज दे बाबी, किसी दिन मर गई तो तेरे माथे आएगी। लाला जी, मैं बलिहारी जाऊँ, ना जाने क्या रोग लगा है इसे। ऐसी ही भेजकर मैया को क्या मुख दिखाऊँगी? कोई उपाय करो, मैं तुम्हारे पाँव पड़ूं। अच्छा भाभी, मुझे जयंत दादा ने इसका रोग तो बताया था। तू पद्मा से कहना, भोर होते ही मुझसे औषध लाकर इसे पिला दे। कल इसे यमुना तट मत जाने देना। और हाँ, तू अपनी मैया से कहकर इसका विवाह शीघ्र करवा दे, अन्यथा इस बावरी से विवाह कौन करेगा? अपने मंगल लाला से विवाह कर दे इसका। कल इससे पूछ लेना। कहकर श्याम सुंदर चले गए। मैंने देखा चंपा अचेत पड़ी है। इन सात ही दिन में वह भरी पूरी देह अस्थि पिंजर रह गई है। श्याम सुंदर ने कहा है तो अवश्य कल ठीक हो जाएगी। चलूं सास जी की आज्ञा लेकर पद्मा से औषध के लिए कह आऊँ। भोर होते ही देने को कहा है। पद्मा, उसका खान पान, निद्रा, लोक लाज, यहाँ तक कि देह का भान भी छूट गया है। अहर्निश मेरा ही ध्यान और चेतना लौटते ही मेरी चरण धूलि में लौट कर धूलिस्नात हो जाती है। ऐसे प्राण कितने दिन टिकेंगे उस पिंजरे में? सारी वाचालता ना जाने कहाँ जा छिपी है। उसके मन की तपन शांत करने के लिए वंशी बजाई तो उसकी भी विपरीत प्रतिक्रिया हुई। चंपा ने मुझे और वंशी वादक को बिन समझकर अपना दुख बढ़ा लिया। कहते कहते श्याम सुंदर के वह आकर्ण दृग।
आकर्ण दीर्घ दृग भर आए थे। अपने जनों का दुख वह कहाँ सह पाते हैं। मुझे क्या कह क्या करना है, मैंने पूछा था। मंगल के घर से अपने यहाँ लिवा आना। समझा बुझाकर कुछ खिला पिला देना। आज सात दिनों से वह निराहार है। उसकी चिंता के मारे मुझे कुछ भी सुहाता नहीं। अपने बड़े बड़े नयन उठाकर मेरी ओर देखा और रुंधे स्वर में बोले, संध्या को मुझे दिखा देना। मंगल कहता था, हमारे घर में एक समय ही चूल्हा जलता है, कोई खाता है कोई नहीं। भाभी अधमरी सी हो गई है। सब एक दूसरे को दिखाने के लिए मुंह जूठा करते हैं तो घर वालों की चिंता से उसे दर्शन दिए जाते हैं। उसमें पद्मा का भला क्या काम है। उसी यमुना तट पर दर्शन दे दो ना। मैंने कहा। तू समझती क्यों नहीं पद्मा? यमुना तट पर वह मुझे भूत ही समझेगी और बात बात में व्रज राजकुमार की निंदा करेगी। जितनी पीड़ा उसने भोगी है वही क्या पर्याप्त नहीं? श्याम सुंदर, मेरी आंखें भर आईं। ऐसा करुणामय और कौन है? फिर भी मैं हृदय कड़ा करके बोली, श्यामजू, ये पाहुनी है। हाँ पद्मा, ये भूमि चिन्मय है, इसमें प्रवेशाधिकार सहज नहीं मिलता। इतना ही पर्याप्त है। श्यामजू, तुम कृपण कब से हो गए? किशोरी जू की किशोरी जू से आज्ञा मांग लूं? यही किसी से मंगल से विवाह हो जाए इसका। उसे पूछ लेना, विवाह के लिए माने तो। मैंने देखा उन भुवन मंगल की आंखों से कुछ बूंदें झर पड़ी। पद्मा, तूने मुझे कृपण कब देखा? कृपा का संबल और प्रेम का बल पाथेय के साथ हो तो सभी भूमि ये व्रज बन जाएगी और चराचर उसका रूप। आगे के शब्द गले में फंस गए। मुझे क्षमा करो श्याम सुंदर, चंपा जितना बल मुझ में नहीं है। तुझ में बल ना होता तो इतना भार कैसे सौंपता तुझे मैं। संध्या को अपने को संभाल कर उसका समाधान कर देना। ये मुझसे कैसे बनेगा श्याम सुंदर? वंशीनाद सुनते ही तन मन अवश हो जाते हैं। मेरा कार्य। इसी के साथ वाणी को विराम है। बाकी चर्चा हम कल करेंगे। तब तक के लिए राधे राधे। Sri Harivansh. अभी ये और आगे चलेगी। राधे राधे।